हे गाइस, तो आज हम full battery drain and charging test करेंगे Realme के 5 लेटेस्ट स्मार्टफोन का। पहले हम करेंगे पांचों स्मार्टफोन का full battery drain test 5G network के साथ, उसके बाद चार्जिंग टेस्ट। अपने पास है Realme P1 Pro, Realme P1, Narzo 70 Pro, Realme 12 Plus और Realme 12x। Battery capacity पांचों स्मार्टफोन का सेम है 5000 mAh, but charging speed अलग है। Realme P1 Pro, Realme P1 में 45 वाट का फास्ट चार्जिंग मिलेगा। Narzo 70 Pro and Realme 12 Plus में 67 वाट, Realme 12x में मिलेगा अगेन 45 वाट का फास्ट चार्जिंग। पांचों डिवाइस Android 14 based Realme UI 5.0 पे रन कर रहे हैं। पांचों स्मार्टफोन का सॉफ्टवेयर अप टू डेट है। Security patch P1 Pro, P1, Narzo 70 Pro and Realme 12 Plus में मार्च का मिलेगा, Realme 12x में अप्रैल का। Realme P1 Pro, Realme P1, Narzo 70 Pro and Realme 12 Plus में फुल HD plus 120 Hz वाला AMOLED display मिल जाएगा। Realme 12x में फुल HD plus 120 Hz वाला LCD display. तो गाइस सारे स्मार्टफोन को मैंने 120 Hz पे सेट कर दिया एंड पांचों स्मार्टफोन का बैटरी एकदम फुल है। जो भी ऐप्स था ओपन मैंने सबको क्लोज कर दिया है। इससे पहले हम कैमरा टेस्ट करेंगे तो पांचों स्मार्टफोन का बॉडी टेम्परेचर नोट कर लेते हैं। गाइस Realme P1 Pro का टेम्परेचर 36 से 37 डिग्री के आसपास दिखा, Realme P1 37, 38 के आसपास दिखा, Narzo 70 Pro भी 38 डिग्री के आसपास दिखा, Realme 12 Plus का भी मोर और लेस सेम दिखा टेम्परेचर एंड Realme 12X का 37 डिग्री। पांचों स्मार्टफोन में Jio 5G SIM लगा है, सबका वॉल्यूम रहेगा 75% के आसपास और ब्राइटनेस रहेगा एकदम फुल मैक्स पे। Realme P1 Pro, P1, Narzo 70 Pro and Realme 12 Plus या 4K 30 FPS पे शूटिंग कर सकते हो। एंड अगर आप फुल HD video record करना है तो 30 एंड 60 दोनों ऑप्शन आपको मिल जाएगा। एंड Realme 12X में ओनली आपको 1080p 30 FPS का ऑप्शन मिलेगा, नो 60 FPS, no 4K। तो चलिए 1080p 30 FPS video recording start करते हैं। पांचों स्मार्टफोन में हम 1 घंटा वीडियो रिकॉर्डिंग करेंगे, देखते हैं पांचों कितना गर्म होता है और कितना बैटरी ड्रेन करता है 1 घंटे में। गाइज 1 घंटा होने वाला है। पांचों स्मार्टफोन का बॉडी टेम्परेचर 37 38 डिग्री के आसपास था एंड 1 घंटे रिकॉर्डिंग के बाद P1 Pro का बॉडी टेम्परेचर 41 डिग्री के आसपास दिखा। Realme P1 42 degree, Narzo 70 Pro का भी टेम्परेचर मोर और लेस सेम ही 42 डिग्री के आसपास दिखा। Realme 12 Plus में भी टेम्परेचर सेम दिखा 42 डिग्री एंड Realme 12X में 41 डिग्री के आसपास। यानी पांचों स्मार्टफोन बहुत ज़्यादा गर्म नहीं हुआ है। 1 घंटा वीडियो रिकॉर्डिंग करने के बाद Realme P1 Pro 86 पे दिख रहा है, 14% बैटरी इसने ड्रेन किया है। P1 88 पे दिख रहा है, 12% बैटरी इसने ड्रेन किया है। Narzo 70 Pro 86 पे दिख रहा है, 14% बैटरी इसने भी ड्रेन किया है। Realme 12 Plus 87 पे दिख रहा है, 13% बैटरी इसने ड्रेन किया है एंड Realme 12X 84 पे दिख रहा है, 16% बैटरी इसने ड्रेन किया है। अब गाइस सेम सेटिंग्स पे हम प्ले करेंगे YouTube shorts 1 घंटे के लिए। ब्राइटनेस एकदम फुल रहेगा, वॉल्यूम 75% के आसपास।
ग्रेट, तो एक और घंटा हमने YouTube shorts का कंप्लीट कर लिया। टोटल 2 घंटा हो चुका है। Realme P1 Pro 78 पे दिख रहे हैं, 8% बैटरी इसने ड्रेन किया है इस घंटे। Realme P1 77 पे दिख रहा है, 11% बैटरी इसने ड्रेन किया है। Narzo 70 Pro 86 पे था, 76 पे दिख रहा है, 10% बैटरी इसने ड्रेन किया है। Realme 12 Plus 87 पे था, 77 पे दिख रहा है, 10% बैटरी इसने भी ड्रेन किया है। Realme 12X 84 पे था, 74 पे दिख रहा है, इसमें भी 10% बैटरी ड्रेन हुआ है एक घंटे में। गाइस शॉर्ट्स के बाद अब एक घंटे हम रील्स प्ले करेंगे पांचों स्मार्टफोन में सेम सेटिंग्स के साथ। ग्रेट, तो रील्स भी हमने एक घंटा चला लिया, टोटल 3 घंटा हो चुका है। Realme P1 Pro दिख रहा है 68 पे, यानी 10% बैटरी ने ड्रेन किया है इस घंटे। Realme P1 77 पे था, 64 पे दिख रहा है, 13% बैटरी ने ड्रेन किया इस घंटे। Narzo 70 Pro 76 पे था, 66 पे दिख रहा है, इसमें 10% बैटरी गया है। Realme 12 Plus 77 पे था, 64 पे दिख रहा है, इसमें 13% बैटरी गया है। एंड Realme 12X 74 पे था, 60 पे दिख रहा है, 14% बैटरी ने इस घंटे ड्रेन किया है। अब गाइस हम वीडियो को यहाँ पे स्टॉप करते हैं। अब हम स्टैंड बाय मोड पे इन पांचों स्मार्टफोन का बैटरी चेक करेंगे। अभी बज रहा है 11:45, हम सुबह मिलेंगे 10-11 बजे के आसपास और देखते हैं रात भर में 10-11 घंटों में कितना बैटरी ड्रेन करता है ये पांचों स्मार्टफोन नेटवर्क ऑन रखने के बाद। गुड मॉर्निंग गाइस, 11:15 हो रहा है, यानी 11.5 घंटा हो चुका है ऑलमोस्ट। एंड नेटवर्क ऑन रख के 11.5 घंटों में Realme P1 Pro ने 6% बैटरी ड्रॉप कर लिया है। 68 पे था, 62 पे दिख रहा है। Realme P1 64 पे था, 58 पे दिख रहा है, 6% बैटरी इसने भी ड्रेन किया है रात भर में। Narzo 70 Pro 66 पे था, 59 पे दिख रहा है, इसमें 7% बैटरी ड्रेन हो गया है। Realme 12 Plus 64 पे था, 59 पे दिख रहा है, 5% बैटरी इसमें ड्रेन हुआ है। एंड Realme 12X 60 पे था, 56 पे दिख रहा है, 4% बैटरी इसमें ड्रेन हुआ है रात भर में। अब गाइस गेमिंग हो जाए, स्मूथ एक्सट्रीम सेटिंग्स में हम पांचों स्मार्टफोन में गेमिंग करेंगे। मैक्स ब्राइटनेस और 75% वॉल्यूम के साथ पांचों स्मार्टफोन में जियो 5G SIM लगाकर। स्मूथ के साथ एक्सट्रीम मिल जाएगा Realme P1, P1 Pro में, Narzo में और Realme 12 Plus में। Realme 12X में आपको अल्ट्रा मिलेगा। बैलेंस्ड के साथ अगेन एक्सट्रीम मिल जाएगा Realme P1 Pro में, बाकी चारों में अल्ट्रा मिलेगा। और HD के साथ भी आपको एक्सट्रीम मिल जाएगा Realme P1 Pro, Realme P1, Narzo 70 Pro and Realme 12 Plus में अल्ट्रा मिलेगा, Realme 12X में हाई। तो चलिए गेमिंग स्टार्ट करते हैं। Realme 12X रहेगा अल्ट्रा पे, बाकी चारों स्मूथ एक्सट्रीम सेटिंग्स पे। वीडियो को बस एंड तक देखना क्योंकि फुल बैटरी ड्रेन टेस्ट करने के बाद हम पांचों स्मार्टफोन का एक साथ चार्जिंग टेस्ट भी करने वाले हैं। ऐसे वीडियोस को शूट करने में then edit करने में बहुत सारा टाइम लगता है, एफर्ट लगता है। अगर आपको ऐसे वीडियोस देखने में मजा आता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना मत भूलना। एंड गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना, ये बहुत मैटर करता है।
BGMI का हमने 2 घंटा कंप्लीट कर लिया, टोटल 5 घंटा हो गया है। चलिए चेक करते हैं बैटरी। Realme P1 Pro 62 पे था, 29 पे दिख रहा है, 33% बैटरी इसने 2 घंटे में ड्रेन किया है। Realme P1 58 पे था, 23 पे दिख रहा है, 35% बैटरी इसने 2 घंटे में ड्रेन कर लिया है। Narzo 70 Pro 59 पे था, 26 पे दिख रहा है, 33% बैटरी इसने कंज्यूम किया है 2 घंटे में। Realme 12 Plus 59 पे था, 25 पे दिख रहा है, 34% बैटरी इसमें 2 घंटे में ड्रॉप हुआ है। एंड Realme 12X 56 पे था, 24 पे दिख रहा है, 32% बैटरी ड्रॉप हुआ है 2 घंटे में। कैमरा, सोशल मीडिया, गेमिंग के बाद अब होगा मल्टीमीडिया। 3 घंटे हम YouTube पे मैक्स ब्राइटनेस के साथ 1080p video play करेंगे इन पांचों स्मार्टफोन में। Realme P1 Pro, Realme P1, Narzo 70 Pro and Realme 12 Plus में आप YouTube पे 4K videos देख सकती हो, बट Realme 12X में 2K, no 4K। तो चलिए 3 घंटे हम YouTube पे 1080p video play करते हैं मैक्स ब्राइटनेस और 5G network के साथ। आज के वीडियो में हमने कैमरा 1 घंटा चलाया और स्टैंड बाय मोड पे भी थोड़ा ज़्यादा बैटरी ड्रेन हो गया आज। तो गाइस हो सकता है आपको स्क्रीन ऑन टाइम आज के वीडियो में थोड़ा कम देखने को मिले इन पांचों स्मार्टफोन का। Realme 12X में 24% बैटरी बचा हुआ था जो 1 घंटे 46 मिनट चला YouTube में। 6 घंटे 46 मिनट के बाद Realme 12X dead. 24% battery के साथ 2 घंटे भी हम YouTube पे वीडियो नहीं देख पाए। यार बहुत ही गलत टाइम पे डेड हुआ है दोनों स्मार्टफोन। पहले Realme P1 dead हुआ, फिर बिजली गई और उसके बाद Realme 12 Plus dead हो गया। एकदम साथ साथ तीनों एक साथ हुआ। दोनों 5000 mAh battery वाला स्मार्टफोन, सेम चिपसेट वाला स्मार्टफोन, सेम 7 घंटे 11 मिनट में डेड हो गया एक साथ। 2 घंटे 11 मिनट चला YouTube Realme P1 में 23% बैटरी के साथ एंड Realme 12 Plus में 2 घंटे 11 मिनट चला YouTube 25% battery के साथ ऑलमोस्ट। ओके, तो Realme P1 Pro भी 7 घंटे 16 मिनट में डेड। इसमें 29% बैटरी बचा हुआ था जो ओनली 2 घंटे 16 मिनट चला। मल्टीमीडिया में सबसे इंप्रेसिव दिखा Narzo 70 Pro, 26% battery इसमें बचा हुआ था जो 2 घंटे 28 मिनट चला। 7 घंटे 28 मिनट में फाइनली Narzo 70 Pro भी डेड। तो चलिए अब चार्जिंग टेस्ट स्टार्ट करते हैं।
जैसे ही आप चार्जिंग स्टार्ट करोगे ना, ये पांचों स्मार्टफोन खुद से ऑन हो जाएगा, आपको ऑन करने की जरूरत नहीं है। पांचों स्मार्टफोन से मैंने सिम कार्ड निकाल दिया है। Now on करने के बाद सबसे पहला काम करूंगा, ब्राइटनेस सबका कम कर दूंगा 50% के आसपास और सारे ऐप्स को क्लोज कर दूंगा। गाइस 10 मिनट में Realme P1 Pro 19% charge हुआ है, Realme P1 18, Narzo 70 Pro 21 और Realme 12 Plus 39% 10 minute में only. Narzo 70 Pro and Realme 12 Plus दोनों स्मार्टफोन में सेम चिपसेट लगा है, सेम बैटरी कैपेसिटी है 5000 और सेम चार्जिंग स्पीड है 67 वाट। जो स्पीड दे रहा है ना Realme 12 Plus, ये 100 वाट का लग रहा है, पता नहीं इसको क्या हो गया है। Realme 12 Plus 67 watt fast charging वाला स्मार्टफोन 14 मिनट कुछ 15-20 सेकंड्स में 50% चार्ज हो गया। 15 मिनट से हम चार्ज कर रहे हैं। Realme P1 Pro 28% charge हुआ है, Realme P1 27, 31%, Narzo 52, 53% charge हो गया है, Realme 12 Plus and 24% Realme 12X। Realme P1 and P1 Pro 50% charge हो चुका आधे घंटे में। Narzo 70 Pro 59% charge हुआ है, 78% चार्ज हो गया है Realme 12 Plus, 45% Realme 12X। 45 minute से हम चार्ज कर रहे हैं। Realme P1 Pro 73% charge हुआ है, Realme P1 भी, दोनों सेम स्पीड से चल रहा है। एंड गाइस Narzo और Realme 12 Plus का जो डिफरेंस था ना वो थोड़ा सा कम हो गया। Narzo 87% charge हुआ है, Realme 12 Plus 94% and Realme 12X 66% charge हुआ है। Realme 12 Plus full charge हो गया, 100% चार्ज हो गया 54 मिनट कुछ 30 सेकंड्स में। वैसे Narzo 70 Pro काफी क्लोज आ गया, 98 पे दिख रहा है। एंड गाइस 3 मिनट के बाद Narzo 70 Pro भी फुल चार्ज हो गया 57 मिनट कुछ 30 सेकंड्स में। Realme P1 ने फुल चार्ज कंप्लीट करने में 1 घंटा 4 मिनट लिया, 90 पे दिख रहा है वैसे अभी Realme 12X। 1 घंटा 6 मिनट कुछ 45 सेकंड्स लिया Realme P1 Pro ने फुल चार्ज कंप्लीट करने में। Realme 12X अभी 91 पे दिख रहा है। Realme 12X ने 1 घंटा 15 मिनट लिया 95% चार्ज कंप्लीट करने में। And guys full charge complete करने में Realme 12X ने लिया 1 घंटा 20 मिनट। इन पांचों स्मार्टफोन ने फुल चार्ज कंप्लीट करने में कितना टाइम लिया, 50% चार्ज कंप्लीट करने में कितना टाइम लिया था और 80% चार्ज कंप्लीट करने में कितना टाइम लिया, सब कुछ मैंने लिख दिया है आप लोग के इन्फॉर्मेशन के लिए। उम्मीद करता हूँ आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा, हेल्पफुल लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना। Thank you very much. फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, देखते रहिए i4unbox।